स्टियफ वा कैंट पोलिस की संयूक्त टीम ने रेलवे में फरजी न्यूक्ती पत्र देकर लोगों से ठगी करने वाले चार शातिर अभ्युक्तों को गरफतार किया है जिसके संबंद में स्टिय सोनम कुमार ने बताया कि मुखवीर की सूचना पर कैंट वा स्टियफ की संयूक्त टीम ने चार अभ्युक्तों को रेल म्यूजियम रोड के पास से गरफतार किया है पुत्र स्वर्गिया जगरनात निवासी लक्ष्मिपूर धुरियापार चीनी मिल थाना गोला तथा राकेश कुमार पुत्र तेश प्रताब निवासी रामपूर निकट काली जी का मंदिर थाना रामगरताल के रूप में उही है गरफतार अभ्यक्तों के पास से रेलवे के फरजी नियुक्ती पत्र, फरजी मेटकल रिपोर्ट, कूट रचित रेलवे का उपस्थित पंजी का वा साथ मुबाइल सेट बरामत किया गया है एस्पी सिटी ने बताया कि चारो अभ्यक्तों के उपर मुकदमा पंजेकरित कर जेल भेज दिया गया है गरफतार करनी वाली टीम में कैंट थाना प्रभारी सुधीर कुमार सिंग, प्रभारे निरक्षक रेलवे सुरक्षा बल नरेंद रियादव, स्टी अफ के उपनिरक्षक आलोक कुमार राय, रेलवे चौकी प्रभारी कुवर गौरव सिंग सहित अनलोग मौजूद रहे संबने गोरफतार नियूस से बात करते हुए, स्टी सुनम कुमार ने कहा तीसरे मनोज सिंग पुत्र जगरनात सिंग और चौते राकेश कुमार पुत्र तेज प्रताब ये सब रेलवे में फरजी नौकरी देते थे, उनको परजी न्यूकती पत्र भी उन्हें पकड़ाया है, इसलिए मुकदमा प्रसंखिया च्छासो सालीस बटा इकिस पंजिग करते थे और उनको ज्वाइनिंग लेटर तक दे देते थे, कि आपकी ज्वाइनिंग हो गई है, सारे कागज नकली बना के उनको दे देते थे, इसके जब सूचना में मिली तो एस्टेफ के साथ ये ओपरेशन किया गया है, और इनको किज़तार करके दिलवे जादा है, इस इसके पहले को अबरादी की त्यास नहीं मिला अभी तक हमें, हम खंगाल रहे हैं, अगर वैसा कुछ मिलता है, तो हम आपको सुचित करेंगा